नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel Finyoedge पे। बंधन बैंक के शेयर में अभी क्या करना चाहिए? देखिए, बंधन बैंक के स्टॉक में जो है अभी एक यहाँ पे तेज़ी बनता हुआ दिख रहा है। क्यू थ्री का रिजल्ट कुछ खास देखने को नहीं मिला है बंधन बैंक में। स्टॉक में अभी यहाँ से खरीदारी करेंगे तो कितना रिटर्न मिल सकता है, क्या इसका टारगेट प्राइस हो सकता है, तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा बंधन बैंक के शेयर को लेके। रिक्वेस्ट करते वीडियो पे पूरा बने रहिए। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। और दोस्तों, हमारा जो दूसरा YouTube channel है न्यूज़ रूम करके, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे, उसको भी आप चाहिए तो सब्सक्राइब कर सकते हैं sharemarke से जुड़े इन्फॉर्मेशन के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं स्टॉक की बातें। तो दोस्तों, बंधन बैंक के शेयर के प्राइस आप देखते हैं तो जो इसका 52 वीक का हाई प्राइस था, पहले ये समझिए कि स्टॉक में जो है अगर बात करेंगे तो बहुत ज़्यादा बीच में गिरावट बन गया था और इसका जो है क्यू थ्री का रिजल्ट भी कुछ खास देखने को नहीं मिला था। जैसा लग रहा था मार्केट को कि बंधन बैंक का शेयर हो सकता है कि एक अच्छा खासा क्यू थ्री का रिजल्ट दे, तो उतना कुछ खास रिजल्ट देखने को नहीं मिला था। तो और स्टॉक में भी बहुत ज़्यादा गिरावट बन गया था। अभी बहुत दिन के बाद बंधन बैंक के शेयर में थोड़ा सा एक तेज़ी बनता हुआ दिख रहा है। शेयर का प्राइस जो है दोस्तों 400 के आसपास पहुंच गया था और उसके बाद यहाँ से गिरावट बनता हुआ दिखा है और अभी 250 के नीचे ये शेयर पहुंच गया है। तो अभी यहाँ पे देखते हैं तो एक दिन के अंदर बंधन बैंक के शेयर में 1.2% का जो रिटर्न देखने को मिला है। वन वीक के अंदर बात करते हैं तो 2.6% का यहाँ पे रिटर्न देखने को मिला है। वन मंथ के अंदर 1.9%, माफ़ कीजिए, वन वीक के अंदर जो है 2.6% का गिरावट दिया है। वन वन मंथ के अंदर 1.9% का गिरावट दिया है। स्टॉक फिलहाल अभी जो है यहाँ पे बोल सकते हैं कि वैल्यू स्टॉक है एंड अंडर रेडर में है ये स्टॉक बंधन बैंक का, देख सकते हैं यहाँ पे। और इसका जो ड्यूरेबिलिटी है 60 है out of 100, valuation 52.7 out of 100, momentum 29.7 out of 100। तो स्टॉक यहाँ पे छः महीने के अंदर बंधन बैंक का एक बोल सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे एक रिटर्न बनाया था। तीन सौ आठ रुपया सत्तर पैसे तक ये शेयर पहुँचा। यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन सौ आठ रुपये सत्तर पैसा तक स्टॉक पहुँचा। उसके बाद जो है स्टॉक में गिरावट बनता हुआ दिखा है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि स्टॉक में जो ज़बरदस्त गिरावट बनाया था टू हंड्रेड थर्टीन रुपीज़ के आसपास ये शेयर फिर पहुँच गया था। तीन सौ आठ रुपये से गिर के ये शेयर जो है तीन सौ आठ रुपये से गिर के ये शेयर दो सौ तेरह रुपये के नीचे, मतलब पहुँच, सामने पहुँच गया, दो सौ पंद्रह रुपये के नीचे पहुँच गया था। और यहाँ पे वही बात करते तीन महीने के अंदर, तो तीन महीने के अंदर जो स्टॉक में यहाँ पे एक हाई प्राइस बनाया था बंधन बैंक के शेयर ने। और उसके बाद अगर देखेंगे तो स्टॉक में जो फिर से गिरावट बढ़ा, टू हंड्रेड फिफ्टी वन के आसपास स्टॉक पहुंचा, two hundred fifty one point thirty पैसा। उसके बाद स्टॉक में जो फिर से गिरावट बनता हुआ दिखा है।
वन मंथ के अंदर बात करते हैं तो वन मंथ के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट बंधन बैंक के शेयर में बनाया है। वन वीक के अंदर बात करते हैं तो वन वीक के अंदर भी स्टॉक में जो गिरावट बनता हुआ दिखा। वन डे में अभी यहाँ पे थोड़ा एक तेज़ी बनता हुआ दिख रहा है। तो अभी ये स्टॉक में अगर बात करते हैं दोस्तों, जैसे कि इसका जो क्यू थ्री का रिजल्ट आया था दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू का, रिजल्ट देखने को नहीं मिला था। जैसा लग रहा था मार्केट को ऐसा रिजल्ट बिल्कुल भी नहीं आया था बंधन बैंक का। तो टोटल रेवेन्यू जो है उसमें 17.5 परसेंट का जंप देखने को मिला था। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस जो है 34.4 परसेंट बढ़ गया था। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करते हैं 28.2 परसेंट जो है गिरावट बनाया था। E B I D T A की बात करते हैं बंधन बैंक का जो क्यू थ्री का रिजल्ट आया था उसमें आप देख सकते हैं थर्टीन पॉइंट टू परसेंट का गिरावट बनाया था। नेट प्रॉफिट भी दोस्तों 66.2 परसेंट गिरावट बनाया था। तो बहुत ही आप बोल सकते हैं कि एक ऐसा रिजल्ट आया था जो बंधन बैंक के शेयर को जो और ज़्यादा गिरावट दिखाया। मतलब स्टॉक जो है और मतलब देखेंगे तो बंधन बैंक का शेयर गिरा गिरावट दिखा रहा था और उसमें जो रिजल्ट आया था उसमें और ज़्यादा डाउन ट्रेंड जो है बंधन बैंक के शेयर में देखने को मिला है। टेक्निकली बंधन बैंक का शेयर बिल्कुल भी स्ट्रांग नहीं है। आरएसआई कह रहा है कि ये शेयर ना कि ओवरसोल्ड जोन में है ना कि ओवरबोर्ड जोन में है। तो दोस्तों शेयर यहाँ से बंधन बैंक का जो है और ज़्यादा गिरावट दिखा सकता है। वो काम क्या करता है, सिर्फ इंडिकेट करता है कि स्टॉक में क्या चल रहा है और क्या हो सकता है स्टॉक में। तो मैकडी जो है इंडिकेट कर रहा है कि बैंक ऑफ बड़ौदा का शेयर जो है बेयरिश पैटर्न में है और स्टॉक यहाँ से गिरावट दिखा सकता है। तो फिलहाल दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं जो इसका वॉल्यूम है एक दिन का बीएसई और एनएसई मिला के सेवन मिलियन का वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। डिलीवरी परसेंटेज 44.8 परसेंट का है। एक वीक का वॉल्यूम देखते हैं तो एट मिलियन का वॉल्यूम है। डिलीवरी परसेंटेज 31.5 परसेंट का है। वन मंथ का वॉल्यूम देखते हैं तो 7.5 मिलियन का है। डिलीवरी परसेंटेज 27.2 परसेंट का यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आइए बात करते हैं दोस्तों इसका जो टारगेट प्राइस है बंधन बैंक का, क्या टारगेट प्राइस इसमें रखना चाहिए बंधन बैंक के शेयर में। तो देखिए एक एवरेज ब्रोकर टारगेट प्राइस देखने को मिला है वो है थ्री हंड्रेड एट रुपीज़ का। थ्री हंड्रेड एट रुपीज़ का जो है एक एवरेज ब्रोकर टारगेट प्राइस देखने को यहाँ पे मिला है बंधन बैंक के शेयर में। तो अभी अगर यहाँ से खरीदारी करते हैं, देखिए अभी स्टॉक का प्राइस जो चल रहा है वहाँ से अगर खरीदारी करते हैं टू हंड्रेड थर्टी सेवन के आसपास से, तो यहाँ पे अगर आ, बात करते हैं तो जो इसका टारगेट प्राइस है तीन सौ आठ रुपये, तो बहुत समय लग सकता है ये टारगेट प्राइस हिट होने के लिए, होल्ड करना पड़ सकता है स्टॉक में। तो अगर आपको होल्ड नहीं करना है तो बहुत ही छोटा सा एक टारगेट प्राइस रख के चल सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर इसका शेयर होल्डिंग का बात करते हैं तो थर्टी सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू में प्रोमोटर्स के पास जो है स्टेक था thirty nine point ninety nine percent का। एंड वही बात करते हैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू में प्रोमोटर्स के पास स्टेक है thirty nine point ninety nine percent का, उतना ही स्टेक है। एंड एफ I S के पास थर्टी सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू में थर्टी फोर पॉइंट टू परसेंट का स्टेक था और एफ I S के पास जो अभी यहाँ पे स्टेक है थर्टी थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू में thirty two point thirty nine percent का। तो एफ I S ने जो है दोस्तों यहाँ पे स्टेक कम कर दिया है। पब्लिक के पास thirteen point twenty five percent का स्टेक था, पब्लिक ने यहाँ पे स्टेक बढ़ा दिया है फिफ्टीन 9% कर दिया है। म्यूचुअल फंड के पास स्टेक था 7.52% का और म्यूचुअल फंड जो है यहाँ पे 8% का स्टेक कर दिया है। वही बात करें दोस्तों अदर इंस्टीट्यूशन 5.05% से स्टेक जो है 4.53% कर दिया है। तो दोस्तों यहाँ पे एफ आई एस ने स्टेक कम कर दिया है, पब्लिक ने स्टेक बढ़ाया है, म्यूचुअल फंड ने स्टेक यहाँ पे अच्छा खासा बढ़ा दिया है। बात करते हैं दोस्तों अभी जो एक
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
फाउंडर बोल सकते हैं जो है आ, मिस्टर घोष, उनका क्या कहना है कि बंधन अभी जो आ, बोल सकते हैं कि जो ये जो आ, टैक्स का जो नया रेट्स आया है वो एक चेंज करेगा मार्केट में। जो मिडिल क्लास पब्लिक है, मिडिल क्लास है सेक्शन से, उसके लिए एक बहुत बड़ा फ़ायदा कर सकता है, जहाँ पे परचेजिंग पावर जो है मिडिल क्लास पब्लिक का वो बढ़ सकता है, ऐसा कहना है founder managing director of and Bandhan bank. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो उन, मतलब अभी फ़िलहाल जो है टैक्स को लेके बहुत सारे कुछ चल रहा है। अभी यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि the revision in tax in income tax rates will increase the purchase power of the middle class section of the society and thus push the economic growth of the country in the long run. Kolkata headquarter Bandhan Bank founder, managing director and chief executive Chandrashekhar Ghosh said. तो ये चंद्रशेखर घोष के ओर से ये कहा जा रहा है कि फ़िलहाल अभी यहाँ पे जो है जो टैक्स का नया एक स्लैब आया है या फिर नया एक चेंजेस आया है, उसके चलते मिडिल क्लास पब्लिक जो है उनको खरीदने का क्षमता जो है, पावर जो है वो बढ़ जाएगा। According to him the increase in the purchasing capability of middle class will push the demands of the products and this will positively impact the economy of the nation. तो मिडिल क्लास का खरीदने का क्षमता बढ़ेगा, पावर बढ़ेगा, तो एक इकोनॉमी में जो है अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिलेगा। तो फिलहाल बंधन बैंक के आ, स्टॉक में जो है एक आ, बोल सकते हैं कि तेज़ी बन रहा है। मैकडी का इंडिकेटर, मैकडी का इंडिकेटर कह रहा है कि शेयर जो है बेयरिश पैटर्न में है और जो शेयर है बंधन बैंक का वो टेक्निकली कुछ स्ट्रॉन्ग नहीं देखने को मिल रहा है। तो फिलहाल दोस्तों 237 के आसपास अगर हम लोग खरीदते हैं तो बहुत ही छोटा सा टारगेट प्राइस रख के खरीदना चाहिए। आपको क्या लगता है बंधन बैंक के शेयर को लेकर, ज़रूर आप हमें comment करके बताइए। आशा करते हैं जो इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए।